एक तारीख नहीं यह एक नएक काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पुरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सद्यों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाहि से अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं है साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते है इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूं मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रूग्ण सब को नमन करता हूं मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यू को भी प्रणाम करता हूं मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूं कि जिनके आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियावी इस समय हमारे आज पास उपस्तित है मैं इन से भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतक्यता पूर्वक नमन करता हूं मैं आज प्रभूस्री राम से शमय आचना भी करता हूं हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कारिय कर नहीं पाए हैं आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभूराम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्थे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन दे कि सब अयोध्यवासी समग्र देश्वासी हर्थ से भर गए लंबे योग से जो आपत्य आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सईय था कि इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वास्यों ने कि सेंकडों वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने वियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभुसिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर वेक्त करूँगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाय प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार्थ किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान चलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैं स्री राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्र पार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये विनम्म प्रयास था वहां पर मैंने पुष्प बंदना की वहां मेरे भीतर एक विस्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुब दिशा में बढ़ेगा कि अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दोरां मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पढ़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो आंधर प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम मैं रंगनात स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में स्री रामनात स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष्गोडी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सव भाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कन कन से जुड़े हुए राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग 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 भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मौका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमन्त यश्मिन हिती रामह हर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्मृतियों में पर्वसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हर्यूग में लोगों ने राम को जीया है हर्यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असीम है और राम आयन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिये देश वाचियों आज इस आइतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारियों और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई हैं उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कार सेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रनी है साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षण तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षण भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनएका भी है दुनिया का इतिहास साख्ची है कि कई राष्ट अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो ये बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बनागा तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएगे राम लला के इस मंदिर का निर्मा भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीख है हम देख रहे हैं ये निर्मान किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदिर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आईए आप महसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संगाधान है राम सिर्फ हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं सिर्फ बरतमानी नहीं राम अनन्त काल है साध्यों आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे है जैसा उत्सव भारत में है वैसा ही अनेक देशों में है आज अयोज्ध्या का ये उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुदहेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयोज्ध्या में केवल स्री राम के विग्रा रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है ये स्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्कृति के प्रति अटूट भी स्वाज की भी प्रान प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिविय मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन को सुखे जाए ये संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदीर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदीर मात्र एक देव मंदीर नहीं है ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदीर है ये राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदीर है राम भारत की आस्ता है चीवालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्राप्य वर्शानी रागवा अर्थात राम राम दस हजार वर्शों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्शों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्शों के लिए राम राज्य की स्थापना हुए थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वास्यों आजयो द्याभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्र मन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान चे आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सौगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण हैं जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ती सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार बनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुटियां में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मा शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मा सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्थ सक्षम भग्व्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देश देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से पड़े हैं निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान है प्रतेग भारत्य में अपनत्व की बंदुत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भग्व्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो है देव से देश और राम से राज की चेतना का विस्तार साथियों आध देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूं मैं तो बहुत छोटा हूं अगर कोई यह सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का समरणी हमें हमारी हिचक तो दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सबके प्रयास की यही बावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से देश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों लंका पती रामन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यानी थे लेकिन जटायू जटायू जी की मुल्य निष्ठा देखिये वे महाबली रामन से भीड़ गए उन्हें भी पता था कि वो रामन को परास्त नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रामन को चुनोती दी कर्तव्य की यही पराकास्ता समर्थ सच्छम बव्य दिव्य भारत का अधार है और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार आये हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कण कण राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड देंगे मेरे देश वासियों प्रभुसी राम की हमारी पूजा विशेज होनी चाहिए इस पूजा स्वा से ऊपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए ये पूजा अहम से उठकर वयम के लिए होनी चाहिए